Hello friends, welcome back to our YouTube channel adenium growers. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एडेनियम ग्राफ्टिंग से लेके। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आप काफ़ी सारे मैंने रूट स्टॉक रखे हुए हैं जो कि ऊपर से इनका ब्रांच कट कर दिया है। ग्राफ्टिंग करने के लिए मैंने इनको टेरेस से अपने ले आया है, नीचे शिफ्ट किया हुआ है। क्योंकि जो मैं ग्राफ्टिंग करती हूँ वो मैं रूम में करती हूँ, क्योंकि टेरेस पर अगर मैं ग्राफ्टिंग करूँगी और करके टेरेस पे रखूँगी ना तो जो मेरा ग्राफ्टेड प्लांट होता है वो मतलब सियोन होता है वो ड्राई हो जाता है। तो इसलिए हम ग्राफ्टिंग रूम में करते हैं और ग्राफ्टिंग करने के बाद हम सभी plants को अपने नीचे रखते हैं। तो सबसे पहले जो बात आती है कि ग्राफ्टिंग सितंबर के महीने में हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सितंबर का मंथ चल रहा है और मैंने काफ़ी
सारी ग्राफ्टिंग की हुई है। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ आपको पहले कि मैं कौन कौन कितने सारे प्लांट की ग्राफ्टिंग करी हूँ। काफ़ी सारी ग्राफ्टिंग सक्सेस हो चुकी है, जो कि मेरे 25 अगस्त से मैंने ग्राफ्टिंग स्टार्ट किया है इस वीक, मतलब इस मंथ बार की बारिश के बाद से। बाकी मैं जो ग्राफ्टिंग स्टार्टिंग में की थी फरवरी, मार्च, अप्रैल तक करके मैं बंद कर दी थी, मतलब 15 अप्रैल तक ग्राफ्टिंग करी थी। उसके बाद मैंने ग्राफ्टिंग करना बंद कर दिया था क्योंकि मैं यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी थी। अगर मैं ग्राफ्टिंग करती तो ग्राफ्टिंग सक्सेस हो जाता, क्योंकि मैं ग्राफ्टिंग करने के बाद उनको नीचे रखती हूँ तो जिससे कि उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन मैं अप्रैल में 15 अप्रैल के बाद ग्राफ्टिंग नहीं करती हूँ। उसके बाद मैं सितंबर में मतलब कि मिड अगस्त से या फिर सितंबर में ग्राफ्टिंग स्टार्ट करती हूँ और 15 दिन, मात्र 15 दिन ही ग्राफ्टिंग करती हूँ सितंबर में 15 सितंबर तक। उसके बाद मैं ग्राफ्टिंग नहीं करती हूँ। तो चलिए हम दिखाते हैं पहले कि कितने सारे प्लांट मैं ग्राफ्ट कर चुकी हूँ और ग्राफ्टिंग करने के लिए क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत होती है और ग्राफ्टिंग करने के लिए हमें कैसा मौसम चाहिए होता है, ग्राफ्टिंग करने के बाद मुझे कैसी लोकेशन पे प्लांट को रखना होता है, सब कुछ आपसे इसी वीडियो में शेयर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर मेरे चैनल पे आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा।
ये देखिए मैंने यहाँ पे इतने सारे प्लांट की ग्राफ्टिंग करके रखी हुई है, जो कि इधर साइड वाली मतलब पाँच लाइन तक की ग्राफ्टिंग मेरी जो है ये सक्सेस हो चुकी है। एक से दो दिन में इनको मैं धीरे धीरे टेरेस पे इनका टेप रिमूव करूँगी, टेप रिमूव करके टेरेस पे शिफ्ट करूँगी और इस टाइम की जो ग्राफ्टिंग है ना ऑलमोस्ट टेन डेज में मेरी सक्सेस हो जा रही है। तो इसलिए ये टाइम जो होता है ग्राफ्टिंग का बहुत ही बेस्ट टाइम है, क्योंकि इस टाइम पे जो टेम्परेचर है ना thirty five to thirty eight तक ही रह रहा है, मतलब थर्टी एट भी बहुत कम ही जा रहा है। मौसम बहुत अच्छा है, दिन में थोड़ी सी गर्मी होती है लेकिन शाम को मौसम अच्छा हो जा रहा है और नाइट भी जो हो रही है वो ठंड सी हो रही है। और जो मैंने इनको लोकेशन दिया हुआ है, शेड में दिया हुआ है, यहाँ पे इनको धूप नहीं मिलती है। बारिश अगर होता है तो बारिश का पानी नहीं आता है। जब अगर उल्टी बारिश होती है ना, जैसे उल्टा बारिश का पानी बौछार आता है, वो झीसी पड़ती है, उससे कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। और ये देखिए इतने सारे प्लांट मैंने ग्राफ्ट करके रखे हुए हैं यहाँ पे।
ये देख सकते हैं आप। काफ़ी ग्राफ्टिंग इनमें सक्सेस हो चुकी हुई है, जो कि ये ग्राफ्टिंग मेरी एक सितंबर की ग्राफ्टिंग है। इधर साइड वाली और इधर वाली ग्राफ्टिंग जो है मेरी 28 अगस्त की है। काफ़ी सारी ग्राफ्टिंग इधर साइड वाली में की सक्सेस हो गई है, जो कि मुझे टेरेस पे शिफ्ट करना है। और इस साइड वाली जो ग्राफ्टिंग है, ये मेरी फेविक्विक मतलब ग्लू ग्राफ्टिंग है। और ये सारी ग्राफ्टिंग जो है मेरी परसों नाइट में की हुई है और ये सारी ग्राफ्टिंग मेरी दो तारीख को की हुई है। और उधर सारे रूट स्टॉक रखे हुए हैं जो कि ग्राफ्टिंग करने के लिए मैं वहाँ से कट करके उनको रूम में शिफ्ट कर ली हूँ। और बाकी जो रूट स्टॉक हैं वो वहीं पे पड़े हुए हैं। तो चलिए अब हम वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं और आपको बताते हैं कि ग्राफ्टिंग किस तरीके से करा जाता है और इतना ईजी तरीका है कि ग्राफ्टिंग आपको 10 से 15 दिन मैक्सिमम इस टाइम पे 20 दिन 20 दिन में आपको ग्राफ्टिंग सक्सेस हो जाएगी अगर आपने ग्राफ्टिंग अच्छे तरीके से करा है तो।
तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे बात आती है कि आपको ग्राफ्टिंग करने के लिए किस टाइप के रूट स्टॉक का चयन करना चाहिए। तो देखिए, जो मैंने रूट स्टॉक लिया हुआ है, इस बास्केट में पाँच पीस रखा हुआ है रूट स्टॉक। मीडिया अच्छे से ड्राई है, ये देखिए, मीडिया अच्छे से पूरी ड्राई है। अगर मीडिया में मॉइस्चर रहा तो आप जब ब्रांच को कट करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा सैप निकलता है। इसलिए आपको मीडिया कोशिश करना है कि पूरी अच्छे तरीके से ड्राई हो। और ड्राई होने के बाद आपको करना क्या है कि ब्रांच कट करके एक दिन पहले भी आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। अगर ब्रांच सेम डे भी कट करते हैं मतलब ग्राफ्टिंग करने के टाइम में प्रेजेंट टाइम मतलब कि कट करते तो भी कोई दिक्कत नहीं होती है। मीडिया अच्छे से ड्राई होना चाहिए। जो रूट स्टॉक आप लेते हैं उसमें रिंकल्स होना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं रूट स्टॉक जो मैंने लिया हुआ है, सभी में रिंकल्स पड़े हुए हैं। इसमें भी देखिए रिंकल्स आ चुका है। और ये देखिए जो व्हाइट रिंकल्स होते हैं ना, ये पड़े होते हैं तो मतलब कि रूट स्टॉक पूरा अच्छे तरीके से मेच्योर होता है। कोडेक्स भी आप देख सकते हैं, कोडेक्स भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप जो रूट स्टॉक लेते हैं तो जैसे कि आप यहाँ पे भी देखिए, मैंने जो रूट स्टॉक रखे हुए हैं सभी में रिंकल्स पड़े हुए हैं। कोई भी रूट स्टॉक ऐसा नहीं लग रहा है, ग्रीन तो आपको रूट स्टॉक रहेगा ही, क्योंकि स्टेम है तो स्टेम तो ग्रीन रहेगी, लेकिन रूट स्टॉक पे रिंकल्स का होना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि अगर रिंकल्स पड़ जाते हैं ना, ये देखिए करीब से मैं दिखा रही हूँ आपको, रिंकल्स पड़ जाते हैं स्टेम पे तो स्टेम पूरी तरीके से मेच्योर बन जाती है, मतलब कि वो ट्री के शेप में प्लांट शेप ले लेता है। सीडलिंग पे भी लोग ग्राफ्ट कर देते हैं, सीडलिंग पे ग्राफ्टिंग कर करके लोग सेल भी कर देते हैं प्लांट को, लेकिन जो सीडलिंग पे आप ग्राफ्ट करके सेल कर देते हैं तो जब आपका सीडलिंग ही मेच्योर नहीं रहेगा तो plants मेच्योर कहाँ से बनेगा। तो उस टाइम पे जो बात आती है कि आपकी ग्राफ्टिंग सक्सेस हो जाएगी। अगर आप छह महीने की सीडलिंग पे भी ग्राफ्ट कर देंगे ना तो वो सक्सेस हो जाएगा, लेकिन सक्सेस होने के बाद प्रॉब्लम क्या आती है ना कि उसकी स्टेम जो निकलेगी ना, बहुत पतली सी स्टेम निकलेगी। मैं आपको दिखाती हूँ प्लांट, ये देखिए ये प्लांट है, मुझे एक लोगों ने भेजा है, ये देखिए आईडी भी लिखी हुई है, फरारी आईडी लिखी हुई है यहाँ पे। और अगर आप इस टाइप की सीडलिंग पे ग्राफ्ट कर देंगे तो आपका प्लांट आगे कहाँ से ग्रोथ करेगा? इसलिए जो भी आप रूट स्टॉक लेते हैं, वो कम से कम बहुत ही अच्छा हेल्दी होना चाहिए और मेच्योर होना चाहिए। जबकि इस प्लांट में रिंकल्स पड़ा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, ग्राफ्टिंग हुआ है तो, लेकिन इतना छोटा अगर रूट स्टॉक पे आप ग्राफ्टिंग कर देते हैं ना तो रूट स्टॉक हेल्दी नहीं होगा तो प्लांट भी हेल्दी नहीं हो पाएगा। ये देखिए, ग्राफ्टिंग करने के बाद ग्राफ्टिंग यहाँ से हुई है और ये फेविक्विक ग्राफ्टिंग ही है। और ग्राफ्टिंग करने के बाद देखिए बढ़ ही नहीं पा रहा है प्लांट क्योंकि बहुत छोटा सीड, जब यही मतलब नीचे से ही जब मेच्योर नहीं रहेगा प्लांट तो आपका प्लांट ऊपर कहाँ से बढ़ के जाएगा? मतलब उसको नीचे हेल्दी फ़ूड मिलेगा, उसको नीचे से हेल्दी प्लांट रहेगा, तभी वो ऊपर में भी हेल्दी बनेगा। तो ये देख सकते हैं आप साइज़ बहुत छोटा साइज़ है, ये देखिए। कोडेक्स साइज़ भी एक इंच या डेढ़ इंच इसका कोडेक्स है। मेच्योर स्टेम जबकि मेच्योर थी, लेकिन कोडेक्स बहुत छोटा है तो इसीलिए plants को हेल्दी होना ज़रूरी है। मतलब जो स्टॉक लीजिए, स्टॉक बहुत अच्छा हेल्दी होना चाहिए। बहुत से लोग ग्रीन स्टेम, जो जैसे ये स्टेम है ना, ग्रीन ग्रीन स्टेम रहती है, उसमें पत्ती रहेगी पूरी और पत्ती को ब्लेड से कट कर देते हैं और कट करके ग्राफ्टिंग कर देते हैं। तो उस टाइप पे होता क्या है ना कि जब आपका स्टॉक ही मेच्योर नहीं होगा ना, तो जो ऊपर की ग्रोथ आती है ना, ऊपर की ग्रोथ बहुत स्लो होती है और जितना अच्छा स्टॉक मेच्योर रहेगा उतनी जल्दी ग्राफ्टिंग आपकी सक्सेस हो जाएगी। इस टाइम पे मेरी जो ग्राफ्टिंग है वो दस दिन में, दस से बारह दिन में सक्सेस हो जा रहा है। ये देखिए स्टॉक पूरे प्लांट में मतलब रिंकल्स पड़ा हुआ है, लीफ पहले से गिर चुकी है। मैंने इस टाइम लीफ नहीं कट किया हुआ है। जब स्टेम मेच्योर होता जाता है तो नीचे से पत्तियाँ अपने आप गिरती जाती हैं और पत्ती ऊपर की आप मेरे वीडियोस में आप अक्सर देखे होंगे कि जो मैं लीफ कटिंग करती हूँ ना, लीफ कटिंग इसीलिए मैं करती हूँ कि लीफ जितना हम कट करते रहेंगे प्लांट उतना ही अच्छा मेच्योर होता है। तो इसलिए स्टॉक मेच्योर होना चाहिए। ग्राफ्टिंग से पहले मीडिया ड्राई होनी चाहिए। अगर आप पानी देते भी हैं तो ग्राफ्टिंग करने के दो से तीन दिन पहले पानी दीजिए, लेकिन मीडिया ड्राई होना चाहिए। और ग्राफ्टिंग करने के बाद पानी कब देना होता है, तो ग्राफ्टिंग करने के बाद अगर वेदर अच्छा है तो आपको पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे इस टाइम पे जो हम ग्राफ्टिंग कर रहे हैं, मुझे पानी देने की ज़रूरत नहीं है पड़ती है। फरवरी मार्च में जो हम ग्राफ्टिंग करते हैं उसमें भी मुझे पानी देने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन जब भीषण वाली गर्मी पड़ती है उस टाइम पे जब हम ग्राफ्टिंग करते हैं, by chance by the way ऐसा होता है कि कोई स्टेम होती टूट जाती है या किसी सडनली बस हमें ग्राफ्टिंग करनी पड़ती है, तो हम उस टाइम पे ग्राफ्टिंग करते हैं। तो चौथे दिन मतलब जिस दिन हम ग्राफ्टिंग करते हैं उस दिन को हम छोड़ के चौथा दिन मतलब जिस दिन हम ग्राफ्टिंग करते हैं उस दिन को काउंट करेंगे तो पांचवा दिन होता है। पांचवें दिन हम पानी देते हैं ग्राफ्टेड प्लांट में, मतलब कि जिसमें हम ग्राफ्ट करते हैं। और अब बात आती है कि हमको किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए ग्राफ्टिंग करने के लिए सबसे पहले तो आप जिस कलर की ग्राफ्टिंग करेंगे वो सियोन चाहिए। तो ये देखिए मैंने ब्रांच कट करके रखा हुआ है, इसमें ज़्यादा प्लांट नहीं बनाएंगे, तीन से चार प्लांट रेडी करेंगे और उसके बाद यहाँ से हम ग्लू ग्राफ्टिंग कर लेते हैं, क्योंकि मुझे वी ग्राफ्टिंग पसंद नहीं आती, इसलिए हम वी ग्राफ्टिंग नहीं करके फेविक्विक ग्राफ्टिंग कर देते हैं, जो कि मेरी पाँच से छः दिन में सक्सेस हो जाती है और बहुत ही अच्छा हेल्दी ग्रोथ करता है। दूसरी चीज़ कि आपको ग्राफ्टिंग टेप की ज़रूरत होती है तो ग्राफ्टिंग टेप आप देख लीजिए, इस टाइप का होता है ग्राफ्टिंग टेप। आप चाहते हैं छोटा ग्राफ्टिंग टेप लेना तो ले सकते हैं, दो इंच, ढाई इंच, तीन इंच पे भी ग्राफ्टिंग हो जाती है, कोई ऐसा इशू नहीं है। ये मेरा फोर इंच का ग्राफ्टिंग टेप है, मैं इसी का यूज़ करती हूँ। मेरे पास ग्राफ्टिंग टेप भी अवेलेबल है, अगर किसी को लेना होगा तो ले सकता है। एट्टी रुपीज़ का ये मुझे मिलता है। अप्रॉक्स वेट की बात करें तो ये केजी में मिलता है तो ये एक टेप का वेट जो होता है तो 250 ग्राम के आसपास वज़न रहता है। 250-300 ग्राम के आसपास वज़न जाता है, जिसे कि एक टेप से आप 1000 प्लांट ग्राफ्ट कर लेते हैं। देख सकते हैं आप कि इतना मोटा है और इसकी लेयर देखिए, इतनी पतली सी लेयर होती है। मैं निकाल के आपको दिखा देती हूँ, एकदम पतली सी लेयर होती है। ये देखिए ना, इसमें निकल नहीं रहा है, चिपक गया है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे कितनी पतली सी लेयर, एकदम ट्रांसपेरेंट सी लेयर होती है। तो इसीलिए और इसके बाद आपको रबर बैंड चाहिए। रबर बैंड के बाद इसको ऊपर से कवर करने के लिए पॉलीथीन चाहिए होता है। ये देखिए पॉलीथीन भी मैंने लेके रखा हुआ है। इसको इस टाइप की ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन से कवर कर देने में होता क्या है कि अगर आप कवर किए रहेंगे ऐसे, ये देखिए कवर करके या तो रबर बैंड लगा दीजिए या फिर किसी भी डोरी की हेल्प से बाँध दीजिए, जिससे कि इसमें कवर करने से फ़ायदा ये होता है कि मान लीजिए अगर सडनली पानी बरस गया, मैंने जिस लोकेशन पे रखा है या फिर आप जिस लोकेशन पे रखे हैं बारिश हो गई, या फिर अगर थोड़ा बहुत कहीं से पानी का छींटा वगैरह पड़ जाता है तो कोई भी दिक्कत नहीं होता है, क्योंकि जो मेरा ग्राफ्ट पार्ट है वो सेफ है, पन्नी से कवर किया हुआ है, तो इसलिए इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होती। और दूसरा चीज़ कि इसमें मॉइस्चर बना रहता है, जब मॉइस्चर बना रहेगा तो मुझे पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सारी कुछ सावधानियाँ होती हैं जिससे कि ग्राफ्टिंग आप करते हैं तो ग्राफ्टिंग आपका 100% सक्सेस होता है। तो चलिए हम वीडियो को ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे, जल्दी से आपको हम एक से दो ग्राफ्टिंग करके दिखा देते हैं कि हम ग्राफ्टिंग कैसे करते हैं। बहुत ही ईजी तरीका है जैसे कि हम ग्राफ्टिंग करते हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, हम ग्राफ्टिंग करके भी दिखा देते हैं आपको। तो देखिए अब ग्राफ्टिंग के लिए जो ब्लेड आपको यूज़ करना होता है, ब्लेड आपको फ्रेश ब्लेड यूज़ करना है, या तो आपके पास अगर सर्जिकल ब्लेड है तो आप सर्जिकल ब्लेड का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर सर्जिकल ब्लेड नहीं है तो इस टाइप का जो सेविंग ब्लेड आता है उसका भी यूज़ आप कर सकते हैं। इसी से मैं भी ग्राफ्टिंग करती हूँ क्योंकि मेरे पास भी सर्जिकल ब्लेड नहीं है। और ये रूट स्टॉक में हम कट लगाएंगे। ये हाइट आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा, एकदम शार्प कट लगाना होता है। ब्लेड एकदम फ्रेश होगा तो आपका एकदम शार्प कट लगेगा। और कुछ लोग इसको टिश्यू पेपर से पोंछ भी देते हैं सैप को, जो सैप निकलता है कट करने के बाद, लेकिन मैं टिश्यू का यूज़ नहीं करती हूँ। आप दो से तीन बार कट करेंगे तो जो सैप निकलना होता है ना, पहली बार थोड़ा सा ज़्यादा निकलता है, लेकिन आप दो बार कट कर देंगे तो जो सैप निकलता है वो कम हो जाता है। और ये देखिए तीसरी बार कट करने में एकदम बहुत नाम मात्र का है, जो कि इतना बहुत सही रहता है ग्राफ्टिंग के लिए, क्योंकि अगर हम एकदम खत्म कर देंगे, स्वैप नहीं रहेगा तो दिक्कत हो जाती है। और जो आपका ग्राफ्टिंग वाला ब्रांच है, जिसे कि आप सियोन बोलते हैं, तो इसको एक बार आप फ्रेश कर लीजिए, जैसे कि ब्लैक स्पॉट से दिख रहा है तो इसको क्लियर कर लीजिए। एक बार कट लगाएँगे, हल्की सी लेयर हम कट करेंगे इसकी केवल। ये देखिए एकदम फ्रेश हो गया। और अब हम इसमें दो से तीन नोड रखने वाले हैं, क्योंकि दो से तीन नोड रखना बहुत ज़रूरी होता है। ये देखिए तीन नोड है और इसमें नोड इतना पास पास है कि नोड थोड़ा सा कट भी जाएगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। कोशिश करते हैं बचाने की, अगर बच गया तो बढ़िया है, नहीं बचा तो कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए मैंने नोट कट कर लिया। और इसमें बात आती है आपको कि कौन सा पार्ट आपको नीचे रखना होता है, कौन सा ऊपर रखना होता है। तो देखिए इसमें इसमें समझिए, जैसे कि ये आपका यू शेप वाला होता है, यू शेप वाला नीचे रहता है और जो फ्लैट वाला होता है ना वो ऊपर की ओर रहता है। तो वैसे ही आपको यहाँ पे देखना है, यू शेप है इसको नीचे रखेंगे और फ्लैट वाला ऊपर रखेंगे। तो वैसे ही मैं एक बार कट लगाऊंगी यहाँ पे, शार्प कट हो गया। उसके बाद हम सियोन रखेंगे। दोनों को बराबर होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर बराबर नहीं होगा तो सेट नहीं हो पाता है। ये देखिए एक बराबर का हो गया है। और अब हम इसको टेप से रैप कर देंगे। तो ये देखिए अब बात आती है कि हमें टेप से कैसे बांधना है। ये ग्राफ्टिंग टेप है, मैंने कट कर लिया है पतला सा। और इसके बाद ये देखिए आपको एक बराबर से पन्नी को पहले पकड़ना है और ये ऐसे प्रेस करते हुए नीचे की ओर खींच लेना है। और चाहे तो आप ग्राफ्टिंग टेप से बांध दीजिए और नहीं तो आप इस टाइप के रबर बैंड से भी बांध सकते हैं। कुछ लोग टेप से भी बांध देते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है, दोनों में कोई भी तरीके से आप बांध सकते हैं। और इसके बाद इस टाइप से पॉलीथीन लेना है और पॉलीथीन से ऊपर से कवर करके इसको बांध देना है। बहुत ही इजी तरीका होता है adeniumplant को ग्राफ्ट करने का। आई होप कि वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। और मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। Okay friends, bye, happy gardening, take care.